सिस्टम का विरोध अगर विपक्ष करे तो बात समझ में आती है, लेकिन सिरोंज नगर पालिका में इसका उलट देखने को मिला, जहां पर सिस्टम से तंग आकर सत्ताधारी पार्टी के पार्षद प्रतिनिधियों ने नगर पालिका में जमकर हंगामा किया।
इतना ही नहीं, नगरपालिका सीएमओ के ऑफिस में जाकर सीएमओ पर भ्रष्टाचार के आरोप तक लगा दिए। मामला विदिशा जिले के सिरोंज नगर पालिका का है, जहां पर कुछ भाजपा पार्षद प्रतिनिधियों ने प्रधानमंत्री आवास योजना की राशि हितग्राहियों को डालने को लेकर नगरपालिका सीएमओ पर बरस पड़े और जमकर भ्रष्टाचार के आरोप मीडिया के सामने लगा डाले। फिर क्या था, कांग्रेस को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया। उधर नगरपालिका सीएमओ प्रदीप भदौरिया ने इसकी शिकायत थाने में की है।
हमारे पास है। आप पैसा लेके नहीं नहीं, ये पैसा लेके डलवा रहे हैं, मीडिया के सामने कह रहा हूँ मैं। ये सीएमओ साहब जनता से पैसा लेकर उनका पैसा डालना है, जनप्रतिनिधि मेहनत कर रहा है, उनका कोई सुनवाई नहीं हो रही है। बगैर जानकारी की सूची बनाई जाती है। चलो बताते नहीं है कितना बनाया, मुझे नहीं है पता, मुझे नहीं है पता।
फंड फंड आया एक महीने बाद, एक महीने नहीं, मैं फिर बता रहा हूँ, पूछा था,
आपने बताया, आपने पूछा था, चार लोगों ने कहा रहे भाई, बोलो ना। मुझे नहीं है पता, मुझे नहीं है पता, जानकारी तो नहीं है।
इतना ही नहीं, भाजपा पार्षद प्रतिनिधियों ने मीडिया के सामने नगरपालिका में भ्रष्टाचार की बात की है।
हमारे 21 जनप्रतिनिधियों की बगैर जानकारी के प्रधानमंत्री आवास योजना में उन्होंने कुछ पैसे लेकर अपने चहेतों को राशि आवंटित करवा दी और हम जनप्रतिनिधि जो है कि मेहनत करते हैं, जियो टैग करवाते हैं और हमारी मेहनत के बाद भी हमारे लोगों के पैसे नहीं डल पा पाए।
भाजपा के शासनकाल में भाजपा के पार्षद परेशान हैं।
अब हमारा अधिकारी से अभी लड़ाई है, हम बहुत जल्दी इनको मांग करेंगे शासन से कि भाई इनको यहाँ से स्थानांतरित करके दूसरी जगह भेजा जाए, जिससे हमारी नगरपालिका सुचारू रूप से चल सके। बिल्कुल नहीं है।
और हमारी नगर पालिका में बहुत से कर्मचारी उनके दलाल लगे हुए हैं। वो दलालों के माध्यम से पैसा हितग्राही के खातों में पहुंचता है और जो जनप्रतिनिधि हैं उनको नज़रअंदाज करके चोरी छुपे उनके खातों में पैसा डाल दिया जाता है। इसी बात के लिए हमारे पार्षद साथियों ने सीएमओ साहब से निवेदन भी किया है कि जो पैसा आता है वो पैसा हमारे सामने हितग्राही के खाते में डले, जिसको ज़रूरत है पहले उसके पास पहुंचे तो वो अच्छा होगा।
इस पूरे घटनाक्रम को लेकर सिरोंज नगर पालिका के सीएमओ प्रदीप भदौरिया ने सिरोंज थाने में शिकायती आवेदन देकर भाजपा पार्षद प्रतिनिधि पर कानूनी कार्रवाई की मांग की है। वहीं कांग्रेस को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया है। कांग्रेस का कहना है कि यह अच्छी बात है कि बीजेपी के लोगों ने ही यह स्वीकारा है कि सिरोही नगर पालिका के भ्रष्टाचार चरम पर है। कांग्रेसियों से बात की हमारे सिरोंज संवाददाता मोहम्मद फरहान ने। उनका क्या कहना है आप खुद सुनिए।
इस पूरे मामले को लेकर स्थानीय कांग्रेस को बैठे बैठाए मुद्दा मिल गया है। हमारे साथ कांग्रेस के नगर अध्यक्ष पर ब्लॉक अध्यक्ष मौजूद हैं सुरेश यादव जी, उनसे जानना चाहेंगे। सुरेश जी, कल जो हंगामा हुआ था नगर पालिका में, उसको लेकर के आपका क्या कहना है?
मेरा कहना तो ये है कि हम तो पहले से ही हमारी सब पूरी कांग्रेस पार्टी नगर पालिका में जो भ्रष्टाचार चल रहे हैं उनके खिलाफ में हमेशा हमने आंदोलन करे हैं, धरना प्रदर्शन करे हैं। अभी कल खुद देखने में आया कि सत्ता दल के पार्षद जो हैं वही पूरी सरकार से परेशान है और जो वहाँ पर सीएमओ है और बाकी जब उनके जो भ्रष्टाचार के दलाल जो लगे हुए हैं, पूरी दलाली का काम चल रहा है वहाँ पर। लोगों से गरीब और मजदूर आदमी परेशान है, सबको जो है रिश्वत दे के काम कराना पड़ रहा है। ये बात स्वीकार करिए पार्षदों ने भी, उनके भाजपा के जो पार्षद उनने भी स्वीकार करी है कि हाँ हमारे यहाँ भ्रष्टाचार चल रहा है और दलाल सक्रिय है। दलालों में कोई बाहर के दलाल नहीं है, सही के पार्षद लोग यहाँ के। ए, मैं तो कहता हूँ कि कहीं ना कहीं विधायक जी का भी उसमें कहीं ना कहीं हस्तक्षेप है, उनके द्वारा ही पूरा सिस्टम चल रहा है और भ्रष्टाचार की पूरी जड़ वहीं से शुरुआत हो रही है।
आपका क्या कहना है?
अब कहने बचा क्या, भ्रष्टाचार की इंतहा हो गई है अब कि अब उनके ही पार्षद उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं, नगर पालिका चलने नहीं दे रहे हैं, तमाम तमाम तरह के ऊधम हो रहे हैं और साफ जाहिर है कि जो लॉबी भ्रष्टाचार कर रही है वो एक हज़ार परसेंट विधायक जी के संरक्षण वाले लोग हैं।
मेरा तो सीधा सीधा कहना है कि नगर पालिका पूरी तरह गिरवी रखी है मनोज साईनाथ के यहाँ। नगर पालिका अध्यक्ष और पूरी परिषद उसके हिसाब से चल रही है और एक इधर सुनिश्चित ढंग से भ्रष्टाचार करा जा रहा है और।
हज़ार तेईस में इसका इसका असर पड़ सकता है।
<clears throat> जरूर पड़ेगा। जब सत्ता दल के पार्षद चौदह पार्षद इक्कीस की परिषद में से चौदह पार्षद उनके हैं, जब वही विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो आम जनमानस की क्या स्थिति होगी आपको पता होगा।
अब देखना यह है कि इस पूरे मामले को लेकर बीजेपी क्या एक्शन लेती है। सहयोगी सईद खान के साथ मोहम्मद फरहान, खबर मध्य प्रदेश, सिरोंज।